नमस्कार दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि हमारे पेंशन धारक OROP-3 को लेकर जो है काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि OROP-3 का फ़ायदा किसे किसे मिलेगा और किस आधार पर हमारी OROP-3 सेट की जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो में आप एंड तक जरूर बने रहें। वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएंगे कि आपको OROP-3 का फ़ायदा किसे किसे मिलेगा और किस आधार पर मिलेगा, कितनी आपकी पेंशन बढ़ोतरी रहेगी, हम विस्तार से बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर से देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको हम बता दें कि जो तीस छः दो हज़ार चौबीस, तीस छः दो हज़ार चौबीस तक आए पेंशनर्स को इसका फ़ायदा मिलेगा। यानी जो तीस छः दो हज़ार चौबीस से पहले पहले रिटायरमेंट आएंगे उन्हीं को OROP-3 का फ़ायदा यहाँ पर मिलने वाला है। उसके बाद दोस्तों बेस ईयर क्या रहेगा, 2023। उसी के आधार पर मिनिमम मैक्सिमम फॉर्मूले से एवरेज निकाली जाएगी और उसी आधार पर आपकी OROP-3 यहाँ पर सेट की जाएगी। तो ये चीज़ आपकी क्लियर रहेगी। उसके बाद दोस्तों जेसीओज को फिर से घाटा हो सकता है। क्यों? क्योंकि जेसीओज ओआरस को जो है OROP-2 में, OROP-2 में भी इनको जो है नहीं मिला था कोई फायदा, तो OROP-3 में अगर वही फॉर्मूला रहता है तो बहुत ही कम चांसेस हैं कि जेसीओज को हमारे को फायदा मिले। उसके बाद दोस्तों OROP-1 जिसे मिला है उसे OROP-2 मिला, आप सभी जानते हैं, और जिसे OROP-2 मिला उसे ही OROP-3 मिलेगा। यानी जो OROP-2 के दायरे से बाहर हैं वो OROP-3 के दायरे से भी बाहर कर दिए जाएंगे, क्योंकि ये हम आपको जो OROP-2 जिस आधार पर दी गई है उसी के आधार पर बता रहे हैं कि जिसे OROP-1 मिला था उसे ही OROP-2 मिला, तो उसी आधार पर जो इसके लाभार्थी हैं उसे ही OROP-3 मिल पाएगा। दोस्तों OROP-2 के आधार पर ही हम ये आपको एक्सपेक्टेड चीज़ें बता रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे पेंशन धारकों के कमेंट थे कि OROP-3 के बारे में एक डिटेल वीडियो बनाइए, कौन-कौन इसमें लाभार्थी रहेंगे, क्या कुछ इसका क्राइटेरिया रहेगा और एक एक्सपेक्टेड टेबल कि कितना आपकी पेंशन बढ़ेगी वो भी हम आपके लिए जो है OROP-2 के फॉर्मूले पर ही तैयार करेंगे। अगर आप देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें OROP-3 table, तो हम उसमें आपको बताएंगे OROP-3 में आपकी जो है कितनी बढ़ोतरी रहेगी। अगर आप देखना चाहते हैं तो ही हम एक्सपेक्टेड टेबल बनाएंगे। तो उसके बाद दोस्तों सिपाही से लेकर ऑनरेरी नायब सूबेदार तक पेंशन बढ़ेगी, ऑफिसर्स मेजर जनरल तक फ़ायदा होगा। आप सभी जानते हैं कि जेसीओ जो आर्स को जो है कम फ़ायदा हुआ है, लेकिन जो ऑफिसर्स हमारे हैं ऑफिसर्स को लगातार फ़ायदा ही फ़ायदा हो रहा है।
तो ऑफिसर्स को अब भी आगे फ़ायदा होगा, क्योंकि जिनको OROP, एक चीज़ आप यहाँ पर बेसिकली समझिए, OROP-2 के फ़ायदे जिसको मिले हैं उसे OROP-3 के मिल रहे हैं। तो जिस आधार पर OROP-2 में ऑफिसर्स को फ़ायदा हुआ तो OROP-3 में भी ऑफिसर्स को ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये चीज़ें ऑटोमेटिकली क्लियर हैं। हम आपको बिल्कुल डिटेल वीडियो भी देंगे कि कितनी पेंशन बढ़ेगी और उसके बाद समय, क्योंकि एरियर समय पर डिपेंड करता है, क्योंकि अभी ये 2024 के इलेक्शंस हैं तो हो सकता है कि आपका जो ये OROP-3 है समय से दे दिया जाए, क्योंकि इलेक्शंस की राजनीति तो आप समझते हैं। अगर समय से दे दिया जाता है तो एरियर का कोई मसला ही यहाँ नहीं है, लेकिन अगर एरियर बनेगा तब जब OROP-3 OROP-2 की तरह काफ़ी ज़्यादा लेट लतीफ़ी में जाएगी। तो अभी हम एरियर के टॉपिक को यहाँ फिलहाल होल्ड ऑन करते हैं, क्योंकि OROP-3 की बहुत ज़्यादा गुंजाइश है कि समय से मिले, क्योंकि आगे 2024 के लोकसभा इलेक्शंस हैं तो जल्दी ही मिलेगी। अगर नहीं मिलते हैं तो उसके बाद हम एरियर के बारे में भी जानेंगे। दोस्तों OROP-3 की एक्सपेक्टेड टेबल देखने के लिए एक बार कमेंट बॉक्स में येस जरूर से टाइप करें, हम आपके लिए तैयार करेंगे विद फॉर्मूला। तो जो भी आगे की अपडेट्स रहेंगी हम आपके साथ जुड़ेंगे, शेयर करेंगे। तब तक के लिए आप सभी पेंशन धारकों को जय हिंद, जय भारत।